Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Start कर रहे हैं PGT, TGT, GIC, D triple S B के कुछ और RPSC के आए हुए PYQs यहाँ पर। मैं हूँ लोकेश सर, आप सभी का स्वागत है। तो स्टार्ट करते हैं इस क्लास को। आप लोगों का रिस्पांस पिछली क्लासेस के लिए बहुत अच्छा आ रहा है, आप लोगों के, के इस रिस्पांस से मुझे मोटिवेशन भी मिल रहा है, इसलिए आपके लिए लगातार क्लासेस आ रही हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, जो पहला क्वेश्चन आपका PYQ है जो एग्जाम में पूछा गया वो ये है कि the roots of the equation x square plus px plus q equal to 0 are 1 and 2, okay, then the root of the equation qx square minus px plus 1 must be। तो आपको बताना है कि qx square minus px plus 1 का जो रूट होगा वो क्या होगा। ओके, देखिए कैसे सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। जैसे अपने पास ये क्वेश्चन दिया गया है x square plus p x plus q, इसके रूट्स दिए गए हैं 1 and 2। So we can suppose alpha equal to 1, beta equal to 2, alpha plus beta equal to आ जाएगा देखिए माइनस पी, सो पी की वैल्यू आ गई कितनी, माइनस थ्री। इसी तरीके से अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू से हमने क्यू की वैल्यू निकाल ली, okay, Q equal to 2। तो जो नया इक्वेशन बनेगा वो in the form of q x square minus p x plus one से two x square plus three x plus one equal to zero बन जाएगा। और टू एक्स स्क्वायर इसको मैंने फैक्टराइज कर लिया तो आंसर आ गया मेरे पास x equal to minus one and minus one by two. तो जो नए इक्वेशंस होंगे उसके रूट क्या होंगे, x equal to minus one and minus one by two. Okay, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या आपके पास में, अगला क्वेश्चन इंटीग्रेशन का थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, इसको करने के लिए थोड़ी सी दूसरे टाइप से अप्रोच करनी पड़ेगी, इसलिए इसको मैं यहाँ पर लेके आया हूँ। देखिए क्वेश्चन है आपके पास x equal to a one plus cos two theta into sine two theta and y is equal to b, आपके पास one minus cos two theta into sine two theta है। आपको निकालना है d by d x. Okay, आपको निकालना है डी बाई डी एक्स। तो सबसे पहले देखिए एक्स को आप सिंप्लीफाई कर लीजिए, तो x equal to a sine two theta का अंदर आपने मल्टीप्लाई कर दिया, फिर टू का नीचे मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया तो ये बन गया टू साइन टू थीटा और ये बन जाएगा two sine two theta into cos two theta, जिससे फार्मूला बन गया साइन फोर थीटा। अब इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए ए बाई टू, देखिए टू साइन टू थीटा का हो जाएगा two into cos two theta into two और फोर साइन फोर थीटा का four cos four theta. Two अपने कॉमन टू को अंदर भेज दिया, ये बाहर वाला टू, तो एक टू से टू कैंसिल हो गया, ये अपना कॉस कितना बच गया, ये बच गया two cos two theta plus two cos four theta. तो ये टू बाहर आ जाएगा तो आंसर आ जाएगा cos two theta plus cos four theta, two a बाहर बैठा हुआ है। तो इतना आधा काम हो चुका हमारा d x by d theta. अब देखिए वाई के सामने पढ़ते हैं, तो y हमारे पास दिया गया y equal to b bracket में one minus cos two theta cos two theta, अंदर पहले मल्टीप्लाई कर दो तो cos two theta minus cos square two theta. अब देखिए सीधे इंटीग्रेट कर, सॉरी सीधे डिफरेंशिएट कर दीजिए, तो b बाहर बैठा हुआ cos टू थीटा का माइनस टू और cos टू थीटा का साइन टू थीटा और कॉस स्क्वायर टू थीटा का टू बाहर आ जाएगा, फिर two cos two theta sine two theta और टू थीटा का कितना हो जाएगा टू। ओके, तो ये कितना हो गया minus two sine two theta and two two ज़ा ये अपने पास में हो जाएगा फोर, ओके, तो यहाँ पे बट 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 देखिए यहाँ पर मैंने इसको पूरा कंप्लीट फार्मूले बदल दिया है। ये साइन फोर थीटा हो गया तो टू अकेला जो बैठा था वो यहाँ आ गया, टू को कॉमन ले लेंगे तो two b sine four theta आगे आ गया और साइन टू थीटा निगेटिव में पीछे हो गया। अब देखिए इसको क्या करते हैं, अपन को चाहिए डी बाई डी एक्स, तो d by d theta upon d x by d theta, मतलब ये वाला पार्ट, तो two b sine four theta minus sine two theta, and जो पीछे निकला है अपना d x by d theta उसका part two a cos two theta plus cos four theta, तो टू से टू कैंसिल हो गया, बी अपॉन ए बच गया। Sine C minus sine D का formula two sine C minus D by two cos of C plus D by two ऊपर लगा दीजिए, and cos C plus cos D equal to two cos C plus D by two cos of C minus D by two नीचे लगा दीजिए, सॉल्व करके आ जाएगा B upon A tan theta, जो कि बिल्कुल सही है। ओके, तो ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो गया है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। वेट, अगले क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपके पास दिया हुआ है, देखिए क्वेश्चन मैं लिख देता हूं आपके सामने कि if f x equal to log base e x square plus one upon x square, तो आपसे पूछा गया है कि एफ इनवर्स एक्स क्या होगा। ओके, एफ इनवर्स एक्स क्या होगा, और मैं आपको बता दूं कि जो सारे ऑप्शन हैं वो ई के टर्म्स में दिए गए हैं। जैसे पहला ऑप्शन आपके पास में दिया गया है ई की पावर एक्स प्लस ई की power minus x upon two, दूसरे ऑप्शन में आपके पास में दिया गया है ये ई की पावर एक्स माइनस ई की power minus x upon two, तीसरे ऑप्शन में आपको दिया गया है ई की पावर एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स अपॉन ई की पावर एक्स माइनस ई की पावर माइनस एक्स, और चौथे ऑप्शन में आपको दिया गया है ई की पावर एक्स माइनस ई की पावर माइनस एक्स अपॉन ई की पावर एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स। तो ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कि करेक्ट आंसर कौन सा है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों इसका सोल्यूशन बनाते हैं। देखिए कैसे बनेगा ये, आ, हम सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए क्या प्रॉब्लम यहाँ पे दी गई है। सबसे पहले क्वेश्चन में एफ एक्स है, तो आप ऐसा कोई भी क्वेश्चन है आप जिसमें आपको इनवर्स निकालना है, आप उस क्वेश्चन को वाई लेके सॉल्व कीजिए तो ही वो सॉल्व हो पाएगा। तो क्वेश्चन में हम वाई लेके सॉल्व करते हैं तो देखिए y is equal to क्या बन जाएगा मेरे पास, लॉग ऑफ ई, ओके, और यहाँ पे x है और ब्रैकेट में कितना है, वन प्लस एक्स स्क्वायर है, ठीक है ना। और आप जानते हैं कि अगर y is equal to f x होता है तो x equals to कितना होता है, f इनवर्स y। तो पहले हमें f इनवर्स y बनाना पड़ेगा और f इनवर्स y के जैसे ही हम क्या बना देंगे, f इनवर्स x। तो पहले f इनवर्स y बनाना है। तो देखिए यहाँ से मैं अगर लॉग को हटाता हूँ तो लॉग इधर से हटेगा तो कितना आ जाएगा, e की power y is equal to x plus under root one plus x square, ये हो गया मेरे पास e की पावर y हो गया, ठीक है ना। अब यदि आप इसको अपॉन में कर दें, इसको नंबर वन ले लो आप, ठीक है ना। यदि आप इसमें वन का डिवाइड कर दो दोनों तरफ, तो देखो यदि वन का डिवाइड कर देते हो तो कितना आ जाएगा, वन अपॉन ई की power y is equals to one upon x plus under root one plus x square. ये मुझे आइडिया कहाँ से लगा, ये मुझे ऑप्शंस देख करके लगा, क्योंकि ऑप्शन में ई की पावर माइनस एक्स है, तो ई की पावर माइनस एक्स है तो मेरे को देख करके लगा कि शायद कुछ ना कुछ ऐसा होना चाहिए। चलो फिर फिलहाल अभी आपको आगे समझ में आएगा कि कैसे कैसे हो रहा है ये। चलो इसको रेशनलाइज कर दो तो यार कितना हो जाएगा, x minus one plus x square, ये हो गया।
और ये कितना हो गया x minus under root one plus x square, ठीक है। तो e की पावर y को मैं लिख सकता हूँ e की पावर माइनस वाई, ये हो जाएगा कितना x minus under root one plus x square, और a square minus b square तो ये हो गया x का स्क्वायर और माइनस इसका स्क्वायर कर दोगे तो कितना हो जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर। खुल करके कुल मिला के आपको क्या दे देगा, माइनस दे देगा। ओके, देखो a square minus b square तो आपको ये क्या दे देगा, माइनस दे देगा। और माइनस देने के बाद में आप देखिए ये ये जो माइनस वन आपको मिला है, ओके, ई की पावर माइनस वाई में एक बार चेक कर लीजिए, a plus b a minus b, बिल्कुल सही चल रहे हैं हम लोग। ओके, तो यहाँ पे आपके पास में देखिए e की पावर माइनस वाई कितना आ गया, e की power minus y is equal to, देखिए ऊपर under root one plus x square किस में चला गया, प्लस में चला गया, और x किसमें चला गया, माइनस में चला गया, ठीक है ना। ये e की पावर आपके पास में कितना आ चुका है, ई की पावर आपके पास में आ चुका है माइनस वाई, ठीक, यस। अब आप देखिए अगर आपको, क्योंकि आपको क्या चाहिए, y चाहिए, ठीक है ना, सॉरी आपको x चाहिए है, यहाँ पर आपको क्या चाहिए है, x चाहिए है। तो x के लिए आपको यदि आप e की पावर y में से e की पावर माइनस वाई को सब्ट्रैक्ट कर दें, ओके, तो e की पावर माइनस वाई को क्या कर दें, सब्ट्रैक्ट कर दें, क्योंकि आपके पास दो इक्वेशन बन चुके हैं और दोनों आपके पास काम के हैं। अब देखिए अगर फर्स्ट में से आप सेकंड को माइनस कर देते हैं तो देखो क्या होगा। फर्स्ट आपका क्या है, e की पावर y है, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ e की पावर y और माइनस किया है तो e की power minus y equal to, देखो ध्यान से ये x है और माइनस माइनस करोगे तो ये कितना हो जाएगा, प्लस टू एक्स हो जाएगा, और ये प्लस का है, ये भी प्लस का है, तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो कुल मिला के कितना आ गया, e की पावर y माइनस ई की power minus y equal to two x. तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ से x की वैल्यू आएगी e की पावर y माइनस ई की power minus y upon two. Okay, तो यहाँ से x की वैल्यू आ गई आपके पास में कितना, e की पावर y माइनस ई की power minus y upon two. थोड़ा सा इसमें हल्का सा काम और बचा है, इसको नेक्स्ट स्लाइड में लेके चलते हैं, फिर कर देंगे हल। ओके चलिए देखिए, सो ये आपके पास x की वैल्यू आ चुकी है। अब देखते हैं देखिए क्या होगा। तो यहाँ पर आप जानते हैं, अभी मैंने बताया था कि अगर आपके पास एफ एक्स इक्वल्स टू जो y हुआ करता है तो x इक्वल टू कितना बन जाता है, एफ इनवर्स वाई। तो फाइनली आपके पास ये एफ इनवर्स वाई आ चुका है, कितना आ चुका है, e की पावर y माइनस ई की power minus y upon two, ये आ चुका है आपके पास में। तो अब आपको क्या चाहिए है, आपको एफ इनवर्स एक्स चाहिए, तो बस रिप्लेस कर दो थोड़ा सा, तो e की power x okay and minus of e की power minus x by two, तो यही आंसर है। चेक कर लेते हैं, शायद ऑप्शन हमारे पास दिए हैं, e की पावर x माइनस ई की power minus x by two, तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा यहाँ पर, बी हमको करेक्ट ऑप्शन दिखाई दे रहा है, e की पावर x माइनस ई की पावर माइनस एक्स, माइनस रहेगा बीच में, हाँ बिल्कुल सही है, तो करेक्ट ऑप्शन इसका कितना हो गया, बी हो गया। Okay so guys this is done.
चलिए तो आगे बढ़ते हैं और मैं आपको ये क्वेश्चन आपके होमवर्क के लिए दे रहा हूँ, देखता हूँ कितने लोग आप में से इसको इसको करके जवाब देते हैं। ओके, क्वेश्चन है y is equals to y is equals to integration of log of e base पर x का square, okay, log of e base पर x का स्क्वायर dx है, है ना, इस satisfies the point, satisfies the point one comma two, okay, one comma two को सेटिस्फाई करता है। तो आपको निकालना है कि इसका इंटीग्रल क्या होगा, मतलब इसका पर्टिकुलर सोल्यूशन क्या होगा। आपको इसका पर्टिकुलर सोल्यूशन मेरे को निकाल करके बताना है। तो ये मेरे को आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए कि इसका पर्टिकुलर सोल्यूशन क्या होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये देखिए, ये है नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है इंटीग्रेशन जीरो से लेके one x to the power m minus one plus x to the power n minus one upon one plus x whole to the power m plus n, जहाँ पर m greater than zero है, n greater than zero है। आपको बताना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन ट्रू है। तो एक चीज़ देखिए, यहाँ पर सारे ऑप्शन जो हैं गामा फंक्शन की फॉर्म में हमको दिए गए हैं, ओके, और दूसरा आपको इंटीग्रेशन दिया गया, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर बीटा गामा फंक्शन की रिलेशनशिप जो है इन्वॉल्व हो रही है। तो थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं सबसे पहले कि बीटा गामा फंक्शन में हुआ क्या करता है। तो आपको पता होना चाहिए कि जो बीटा हुआ करता है एम और एन का बीटा, वो कितना निकलता है, वो निकलता है जीरो से लेके infinity x to the power m minus one, okay, upon x one plus x to the power m plus n, m plus n. ये जो होता है ये कन्वर्ट किसमें होता है, gamma m gamma n upon m plus n में, ठीक है ना, ये कन्वर्ट हुआ करता है। तो मतलब इंटीग्रल को हमको इस फॉर्म में लेके जाना पड़ेगा, तभी हम इसको इस फॉर्म में बीटा गामा फंक्शन में देख पाएंगे, गामा फंक्शन के फॉर्म में आंसर देख पाएंगे। क्योंकि जो हमारे पास सारे ऑप्शंस यहाँ पे उपलब्ध हैं, यहाँ पे सारे ऑप्शंस उपलब्ध हैं हमारे पास, वो सारे के सारे गामा फंक्शन की फॉर्म में हैं, तो हमको और इंटीग्रल दिया हुआ है। तो चलिए हम इंटीग्रल को कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं, कैसे कन्वर्ट करेंगे आइए देखते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, किस तरीके से कन्वर्ट होगा देखेंगे इसको। तो सबसे पहले आपके पास में जो क्वेश्चन है वो लिख लीजिए। तो क्वेश्चन आपके पास में दिया गया है इंटीग्रेशन, यस यस, तो क्वेश्चन इंटीग्रेशन आपके पास में दिया गया है, आपको दिया गया है जीरो से लेकर के वन। सबसे प्रॉब्लम तो ये कि लिमिट अपन को जीरो से लेकर इन्फिनिटी चाहिए। Then x की power m minus one plus x की power n minus one upon one plus x की पावर है m plus N. तो अभी तो ये जो है बीटा फंक्शन बनने की उसमें नहीं है कि इसको हम कन्वर्ट कर सकें स्टैंडर्ड इंटीग्रल में, ओके। तो चलिए इसको कन्वर्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, I is equal to अपने पास में है जीरो से लेके वन, आराम से करेंगे इस क्वेश्चन को, थोड़ा वक्त लगेगा, धैर्य बना के चलिए। X to the power m minus one upon one plus x to the power कितना कर दीजिए, m plus N. देखिए इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, plus x to the power n minus one upon one plus x to the power m plus n. Okay, यहाँ पे भी डी एक्स दे दीजिए, यहाँ पे भी डी एक्स दे दीजिए। आ, ये भी कितना है, जीरो से लेके वन जा रहा है, बट हमको लिमिट कहाँ से कहाँ ले जानी है, वन टू इन्फिनिटी ले जानी है। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे देखिए कि इस वाले पार्ट को आई आई इक्वल्स टू इस वाले पार्ट को I one दे दो और इस वाले पार्ट को आप आई टू दे दो, ठीक है ना। तो आपको जो ऑपरेशन अब आगे करना है आपको वो आई टू के साथ करना है। आप आई टू के साथ क्यों कर रहे हैं वो मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। देखिए आपके पास लिमिट जीरो से लेके वन है, ठीक है, अच्छी बात है, जीरो से लेके वन है, बट आपको कुछ इसमें ऐड करना पड़ेगा, मतलब वन टू इन्फिनिटी ऐड करना पड़ेगा, तभी आपके पास जो लिमिट बनेगी वो वन से लेके इन्फिनिटी, मतलब आपको लिमिट इन्फिनिटी टेंड करनी है और लिमिट इन्फिनिटी तभी बन पाएगी जब आप x को कोई वेरिएबल देंगे, जैसे x equal to one upon y put करते हैं तो y is equal to कितना हो जाएगा, वन बाई एक्स हो जाएगा, तो x की वैल्यू जीरो पे क्या हो जाएगा, इन्फिनिटी। मतलब हमको इस वाले फंक्शन में जो I2 है यहाँ पे हमको x equal to one upon y या कोई other variable x equal to one upon z जैसा समथिंग पुट कर देना चाहिए। तो चलिए आगे की प्रोसेस के लिए मैं इसको नेक्स्ट स्लाइड में लेके जा रहा हूँ। हमको केवल किसके साथ यहाँ पे लड़ाई करनी है, अभी हमको केवल I2 के साथ यहाँ पे थोड़ी सी फाइट करनी पड़ेगी। आइए, तो जो सेकेंड फंक्शन मेरा है I2, इसके साथ हम कुछ करते हैं। ये देखो ये I2 है, तो क्या करोगे इसको सॉल्व करने के लिए, let x equal to one upon y, okay x equal to आपने क्या ले लिया, वन अपॉन वाई ले लिया, डिफ्रेंशिएट कर दीजिए डी एक्स बाई एक्स के साथ डिफ्रेंशिएशन तो वन ही आएगा इस तरफ का। ओके, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का वन अपॉन वाई स्क्वायर और ये हो जाएगा अपने पास में क्या, d y by d x, ठीक है ना, माइनस का one by y square d y by d x ये हो जाएगा। तो अब देखिए डी एक्स इक्वल टू कितना हो गया, minus one upon y square और डी वाई हो गया अपने पास में डी एक्स। चलो भाई पुट करते हैं, अब इसके बाद इधर आ जाइए। अब यहाँ पे देखिए I two is equal to कितना हो जाएगा, जीरो टू वन है, तो लिमिट सबसे पहले देखिए यहाँ से y कितना आएगा, y equal to one upon x आ जाएगा, तो x की वैल्यू जब आप जीरो देंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, इन्फिनिटी, और x की वैल्यू वन पे कितना आ जाएगा, ये वन आ जाएगा। ओके, और चलिए पुट करते जाइए, बाकी x की पावर n minus one, तो ये वन अपॉन वाई है x की वैल्यू, वन अपॉन वाई मतलब y की पावर माइनस वन की whole power n minus one, और नीचे देखिए कितना आ जाएगा, आ, नीचे आ जाएगा वन प्लस एक्स की जगह कितना है, one upon y whole to the power m plus n, और डी एक्स की जगह कितना आ जाएगा, minus one upon y square d y. तो एक काम करिए, ये जो माइनस है इसको यहाँ कर दीजिए। ओके, अगला स्टेप करते हैं, इस माइनस साइन को डिसॉल्व कर दीजिए तो लिमिट चेंज हो जाएगी, ये हो जाएगा वन से लेके इन्फिनिटी जो हमें चाहिए था। और देखो y की पावर कितनी आ जाएगी, माइनस साइन मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस वन प्लस वन हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस का n, यहाँ पे y पहुंच जाएगा y plus one upon यहाँ पे पहुँच जाएगा y plus one हो जाएगा कि whole power m plus n और ऊपर y अपनी पावर लेके पहुँचेगा, ऊपर y लेके पहुँचेगा m plus N और ये देखो y की पावर माइनस टू और साथ में कितना हो गया d y. So I two is equals to one से लेके इन्फानाइट। अब y की पावर आप सारी ऐड कर दीजिए तो y की पावर्स में वन है, माइनस एन है, प्लस m है, प्लस एन है और माइनस का टू है और यहाँ पे dy है और ये कितना है, यहाँ पर वन प्लस वाई की whole power m plus n है, ठीक है ना। देखिए तो n से n cancel हो गया, वन से माइनस टू तो कितना बच गया, m minus one हो गया, मतलब ये इंटीग्रेशन कुल मिला के कितना आ गया, वन से infinity y to the power one minus m upon one plus y to the power m plus n और डी वाई, ठीक है ना। ये हमारे पास ये इंटीग्रेशन आ चुका है। चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, यहाँ पे जगह कम है। तो अभी मेरे पास क्या आया है, आई टू मेरे पास आ चुका है, अभी अभी मैंने निकाला I two is equals to one से लेके इन्फिनिटी हमने फाइंड किया। ऊपर कितना आया था, y to the power m minus one upon one plus y to the power m plus n d y. देखिए इंटीग्रेशन डेफिनेट इंटीग्रल की प्रॉपर्टी होती है कि अगर आप वेरिएबल चेंज करो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो वन से लेके इन्फिनिटी अगर मैं इसको x की फॉर्म में लिखूँ तो x to the power m minus one and one plus x to the power कितना हो जाएगा m plus N और यहाँ पे आ गया डी एक्स है। चलिए अब आ जाते हैं क्वेश्चन पे वापस। I one sorry I is equal to कितना था, I one plus I two था, ओके। और I one की वैल्यू क्या थी हम लोग की, I one की वैल्यू थी जीरो से लेकर के one, x to the power m minus one upon one plus x to the power m plus n. I hope यही वैल्यू थी, चेक कर लेते हैं एक बार। ये देखिए I one की वैल्यू कितनी निकली थी, यहाँ पे होगी, यस। तो I one अपने पास में कितना निकला है, x to the power m minus one upon one plus x to the power m plus n आ चुका है, बहुत बढ़िया। तो ये हो गया I one. अब इसके बाद जो हमारा आई टू है वो मैं लिख देता हूँ, तो देखिए कितना आया है, वन से लेके infinity x to the power m minus one excuse me upon अपने पास में कितना आया है, one plus x to the power m plus n. अब ये ऐड हो जाएगा आपका, बहुत बढ़िया। तो ये बीटा फंक्शन कन्वर्ट हो चुका है one to the power infinity. ऊपर देखिए आपके पास में यहाँ पे एम माइनस वन है, सॉरी, तो देखिए ये लिमिट ऐड हो गई है क्योंकि जीरो टू वन है, वन टू इन्फिनिटी, तो क्या बन चुका है, x to the power m minus one upon one plus x to the power m plus n, ठीक है ना। तो ये क्या स्ट्रक्चर बन चुकी है, ये बन चुकी है this is equal to beta m n. ये क्या बन चुका है, बीटा एम एन, क्योंकि बीटा एम एन की डेफिनेशन यही होती है, एक्स की power m minus n upon one plus x to the power m plus n. और ये जो बीटा एम एन होता है इसकी गामा के साथ रिलेशनशिप क्या हुआ करती है, सो बीटा एम और एन की रिलेशनशिप गामा के साथ होती है, गामा एम गामा एन Upon gamma M plus N. तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा, देखिए यहाँ पर gamma M upon gamma N है ना, और गामा एम प्लस एन, यहाँ पर जो हमारे पास में जो करेक्ट ऑप्शन आपके पास में मिलेगा कौन सा होगा, gamma M upon gamma N, A option is the correct option. यहाँ पे हमको ए ऑप्शन जो होगा वो करेक्ट ऑप्शन दिखाई दे रहा है। ओके डन। देखिए थोड़ी सी यहाँ मैंने लिखने में मिस्टेक कर दी, उसको सुधार लीजिएगा। ये one to infinity zero to one है तो ये जीरो टू इन्फिनिटी होती है। ओके, मैंने शुरुआत में भी बताया था आपको, देखिए कि आपके पास जो बीटा गामा फंक्शन चलता है, ओके, ये zero to infinity x to the power m minus one upon x to the power one plus x की whole power m plus N, okay, ये चला करता है, तो इसको सही कर लीजिएगा। अच्छा एक चीज़ और देख लीजिए, इसकी और प्रॉपर्टी है कि अगर आप zero to infinity one plus x की power m plus N upon में तो है ही, अगर आप ऊपर में एक्स की पावर एन माइनस वन भी रखें तो भी ये B gamma M gamma N upon M plus N ही होगा। ओके यस, तो ये क्या है, ये बीटा एम एन है और ये रिलेशनशिप कहलाती है बीटा गामा फंक्शन में रिलेशन, इसको नोट कर लीजिए। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या आया हुआ एग्जाम में। देखिए क्वेश्चन लिखा हुआ है कि if matrix one three three four and equation आपके सामने दी गई है A square minus H A minus five I two equal to zero है। Okay, then value of H आपसे पूछी गई है कि वैल्यू ऑफ एच क्या होगा। तो देखिए इस क्वेश्चन को रियलाइज कीजिए, ये कहीं ना कहीं आपके सामने ऐसा लग रहा है कि कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन को सॉल्व करके ही बनाया गया है। ये जो टर्म है ये इसके कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन को सॉल्व करके बनाया गया है। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन क्या हुआ करता है मैट्रिसेस का। कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन जो होता है वो होता है determinant of A minus lambda I equals to zero, ये हुआ करता है determinant of A minus lambda equal to zero. तो यहाँ पे आपके पास में जो ए है वो मैट्रिक्स कितना दिया गया, देखिए आपके पास दिया गया one minus three one three three four. Okay, तो मैं इसका बनाता हूँ कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। देखिए तो determinant A minus lambda I कितना बन जाएगा, वन माइनस लैम्डा, ओके यहाँ पे थ्री ही रहेगा, यहाँ पे थ्री माइनस लैम्डा और यहाँ पे क्या रहेगा, फोर रहेगा, इक्वल्स टू कितना, जीरो। चलिए इसको सॉल्व कर दूं मैं, तो one minus lambda multiply by four और माइनस थ्री इंटू कितना हो जाएगा, three minus lambda equal to कितना हो जाएगा, जीरो। चलिए सॉल्व कर देते हैं इसको। तो यहाँ पे ये हो जाएगा one minus lambda multiply by, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, कुछ गलती हुई है यहाँ पे, हाँ ये देखिए ये गलती हो गई है, थ्री माइनस जीरो होगा और फोर माइनस लैम्डा आएगा। यस यस यस, तभी तो लैम्डा की स्क्वायर बनेगी, नहीं तो लैम्डा की स्क्वायर टर्म कैसे बन जाती भाई, है ना, इसलिए गलती अपन ने पकड़ ली है। So one minus lambda into four minus lambda और, और माइनस थ्री इंटू थ्री कितना हो गया, माइनस का नाइन इक्वल टू कितना हो गया, जीरो। मल्टीप्लाई करो, वन फोर जा फोर माइनस लैम्डा माइनस का four lambda plus lambda square minus nine equal to zero. Okay, अब आपके पास में इक्वेशन क्या बन गई, देखिए लैम्डा स्क्वायर है, लैम्डा माइनस फोर लैम्डा कितना हो गया, माइनस का फाइव लैम्डा, और फोर देखिए यहाँ पे क्या है, प्लस फोर और माइनस का नाइन, तो माइनस फाइव लैम्डा, ये माइनस फाइव इक्वल टू कितना हो गया, जीरो हो गया। अब आपके पास जो इक्वेशन दी गई है देखिए क्या दी गई है, आपके पास इक्वेशन दी गई है कि आ, हाँ यहाँ पे माइनस नाइन है, एल माइनस फोर आई, ठीक है बिल्कुल सही है ये। एक्सक्यूज़ मी, थोड़ा सा वेट कीजिए, ये साउंड आ रहा है। ओके, तो देखिए ये तो अपना बन चुका है कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन। अब आपको पता है कि कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन को कौन सेटिस्फाई करता है, मैट्रिक्स सेटिस्फाई करता है। तो ये क्या बन जाएगा, A square minus five A minus five I equal to zero. अब हमारे पास जो क्वेश्चन दिया गया उससे यहाँ पे देखिए A square minus H A minus five I equal to zero, तो एच की वैल्यू हमको निकालनी है। ओके, तो यहाँ पे ध्यान से देखिए माइनस है, तो A square minus H A minus five minus five I equals to zero, ये हमको दिया गया क्वेश्चन। तो देखिए माइनस एच किसके इक्वल है, माइनस फाइव के इक्वल है, तो यहाँ से आंसर आएगा एच इक्वल्स टू फाइव। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, एच इक्वल्स टू फाइव। हमको एच के बारे में ही पता करना था इस क्वेश्चन में, और एच का आंसर हमारे पास कितना आ चुका है, H equals to five. So ये भी कंप्लीट हो गया, डन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया pyq है आपके पास कि if u equals to if u equals to sine inverse x square minus y square upon x square plus y square हो। ओके, तो आपसे पूछा गया है then then x into delta x sorry x into delta u by delta x plus y into delta u by delta y की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी। आपसे ये पूछा गया इसकी वैल्यू क्या होगी। ओके, ऑप्शन दिया गया है, फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है जीरो, सेकंड ऑप्शन दिया गया है आपके पास में टू, थर्ड ऑप्शन में दिया गया आपके पास में थ्री, एंड फोर्थ ऑप्शन है आपका नन ऑफ these. चलिए बताना है आपको इसका सोल्यूशन क्या होगा। देखिए इसको करने के लिए सबसे पहले किस तरीके से आपके पास ये फंक्शन u दिया है तो आप इसको एफ यू बनाइए, क्योंकि इसमें स्टैंडर्ड फॉर्मेट हुआ करती है इस तरीके के क्वेश्चन में। कैसे होती है standard format, f of u is equal to f of x into x dot y, है ना। ये वाला पार्ट आपका होमोजीनियस बनेगा। देखिए कैसे करता हूँ मैं, इसका पूरा सोल्यूशन मैं बनाऊंगा आपके लिए। ओके, लिखिए गिवन, आपको गिवन है u equal to sine inverse okay x square minus y square upon x square plus y square, ठीक है। सो, uh, ये जो कहलाता है आपके पास में sine u equals to sine u equals to x square minus y square upon x square plus y square, ये आपके पास बन चुका है। नाउ अब ये f of u equals to f of x y की फॉर्म में है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर जो है यहाँ पर आपको डिग्री पता करनी है इस वाले पार्ट की। ये जो पार्ट है इसकी डिग्री पता करनी है, होमोजीनियस होता है, इसकी डिग्री है। और ये बता दूं मैं आपकी कि एफ ऑफ you यहाँ पे कितना है, साइन you बन चुका है। चलिए तो डिग्री पता करते हैं अपने पास में, f of x comma y कितना बन चुका है, x square minus y square upon x square plus y square. तो यदि मैं आपसे पूछूं कि एफ ऑफ लैम्डा एक्स और लैम्डा वाई की वैल्यू क्या होगी, तो जहां एक्स है वहां पर लैम्डा एक्स रख दीजिए, तो लैम्डा एक्स का स्क्वायर माइनस लैम्डा वाई का स्क्वायर अपॉन में लैम्डा एक्स का स्क्वायर प्लस लैम्डा वाई का होल स्क्वायर, ठीक है। तो इसकी वैल्यू सॉल्व कीजिए तो ये हो जाएगा lambda square x square minus lambda square y square upon में lambda square x square plus lambda square y square. यहाँ से आप लैम्डा स्क्वायर कॉमन ले लीजिए तो x square minus y square upon lambda square x square plus y square. Lambda से लैम्डा कैंसिल कर दीजिए तो लैम्डा की पावर कितनी आ गई, जीरो आ चुकी है। मतलब यहाँ पर डिग्री, और साथ में ये देखिए ये जो पुराना फंक्शन बन गया, मतलब ये क्या है, एफ एक्स वाई है। तो लैम्डा की पावर जीरो है, मतलब यहाँ डिग्री क्या होगी, जीरो होगी। डिग्री को एन का नाम दिया जाता है, मतलब एन इक्वल टू कितना, जीरो। अब देखिए इसके बाद जो इसका सोल्यूशन हुआ करता है वो क्या हुआ करता है, इसका सोल्यूशन मैं बता दूं आपको, जो निकलता है वो क्या निकलता है। तो इसका फॉर्मूला लिख लो आप, फॉर्मूला is equals to होता है इसके सोल्यूशन का x delta u by delta x plus y delta u by delta y, जो सोल्यूशन निकलता है that is equal to n. Okay, n होता है, एन मतलब कि degree, and f of u upon f dash u, f of u upon f dash u, तो एन है, ये आपके पास कितना है, साइन you है, और एफ डैश यू कितना बनेगा, कॉस you बनेगा। तो एन की वैल्यू कितनी है, जीरो है, तो zero into something equal to zero आएगा, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, जीरो। तो हम किस पे टिक लगाएंगे, इसमें हम जीरो पे टिक लगाएंगे। इस तरीके से ये भी हमारा सॉल्व हो गया, डन। चलिए अगला क्वेश्चन जो है उठाते हैं। ये देखिए जो क्वेश्चन है ये एनवीएस जो है 2021 में पूछा गया ये क्वेश्चन, तो बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है इवेल्युएट, आपको फाइंड करना है ये इंटीग्रल। क्या इंटीग्रेशन है, x की power four plus x square plus one divided by x square minus x plus one का डी एक्स। और आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, ओके, चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। ऑप्शन को लिखने से मतलब नहीं है। अब ऐसा लग रहा होगा कि इसको पहले आप डिवाइड करोगे। देखिए जब भी ये क्वेश्चन एग्जाम में इस तरीके का क्वेश्चन आता है, समझ लीजिए कोई ना कोई कहीं ना कहीं कोई छोटी सी ट्रिक इन्वॉल्व है जिसकी मदद से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। बगैर ट्रिक के ऐसे क्वेश्चंस दिए नहीं जाते हैं, है ना। तो सोचिए कि इसमें हम इसको क्या करें कि इसका सोल्यूशन हम जल्द से जल्द निकाल सकें। तो देखिए मैं इस इंटीग्रेशन को कैसे कर सकता हूँ। मैं इस इंटीग्रल को लिखूंगा I is equal to x की पावर फोर प्लस मैं इसको लिखूंगा two x square plus one और माइनस का एक्स स्क्वायर, ओके, और अपॉन में कितना है x square minus x plus one तो है ही है। अब देखिए यहाँ से ये ध्यान से देखिए, ये जो टर्म है आपके पास में, ये जो बन रहा है ये क्या है, ये है एक्स स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर और माइनस का कितना एक्स स्क्वायर हो गया, है ना।
और अपॉन में कितना हो गया? एक्स स्क्वायर प्लस वन और इस माइनस एक्स को पीछे जान दीजिए डी एक्स। अब देखिए क्या करना है। अब यदि आप इसको देखें a plus b a minus b की स्ट्रक्चर बन चुकी है तो x square plus one plus x और x square plus one minus का एक्स, ओके, और यहाँ पर x square plus one minus का एक्स ये बन चुका है। ये देखिए ये चीज़ इससे कैंसिल हो जाएगी, यहाँ पे डी एक्स आ गया। अब आपका आंसर आ चुका है x cube by three plus x और माइनस कितना x square by two, sorry plus x square by two plus कितना सी। तो ये इसका आंसर होगा। क्लियर है, x cube by three plus x और plus x square by two. और इसमें ये जो क्वेश्चन आया था इसमें चारों ऑप्शन में, चार ऑप्शन में तीन ऑप्शन ऐसे थे जिसमें डिनोमिनेटर ही आ रहा था, मतलब देख के ऐसा लग रहा था कि आंसर पक्का इन तीन वाले से ही होगा, क्योंकि जब हमको आंसर दिए होते हैं तो हमको लगता है जो ज़्यादा आंसर्स रिपीट हो रहे हैं वही आंसर होगा, और एक ही ऑप्शन दिया गया था जो कि सही करेक्ट आंसर था। ओके, तो कहीं ना कहीं थोड़ी सी ट्रिक इन्वॉल्व होती है, उसको हमको वो अपनी प्रैक्टिस के दम पे पकड़ना पड़ता है उस ट्रिक को। Okay done. So okay guys, आज की क्लास को यहीं पर फिनिश करते हैं। अगली क्लास में लेकर के आएंगे कुछ और बेहतरीन क्वेश्चन।